Hello friends, welcome to Quant Study. कैसे हैं आप सब? जैसा कि मैंने आपको कहा था कि आज के लेक्चर में हम मिक्सचर एंड एलिगेशन में कंसेप्ट ऑफ मिक्सचर्स पढ़ेंगे। तो आज के जो पार्ट टू है मिक्सचर एंड एलिगेशन का, उसमें मैं आपके लिए लेके आया हूँ कंसेप्ट ऑफ मिक्सचर। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। सो, बिना किसी देर के हम अपना कंसेप्ट शुरू करते हैं मिक्सचर का। इसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि मिक्सचर होता क्या है। जैसा कि आपको वर्ड पढ़ के ही, ये जो मिक्सचर वर्ड है इसको पढ़ के ही आपको पता चल रहा होगा कि कोई दो या दो से ज़्यादा चीज़ें मिक्स हो रही हैं। पर हम काम करेंगे सिर्फ दो चीज़ों पे, क्योंकि हमें सिर्फ हमारा क्वेश्चन कैसा आएगा एग्जाम में उसके अकॉर्डिंग चलना है। तो इसको समझाने के लिए मैं आपको एक चीज़ समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल आपने, आप घर पे रूह अफ़ज़ा पीते होंगे। फॉर एग्जांपल जो रूह अफ़ज़ा है, आपने क्या किया, एक दस मिलीलीटर का ग्लास लिया, ठीक है, उस पर आपने एक मिलीलीटर तक भर दिया रूह अफ़ज़ा और नौ मिलीलीटर आपने भर दिया पानी। तो क्या हमारी दस मिलीलीटर की जो कंपोजिशन है वो क्या आई कि एक मिलीलीटर था हमारे पास रूह अफ़ज़ा, नौ मिलीलीटर था हमारे पास वाटर, इतनी चीज़ आई। अब आप इस इस चीज़ को पियो, ठीक है, फिर क्या करो, आप एक कंटेनर लो दस लीटर का, ये दस मिलीलीटर था, अब हमने कंटेनर लिया दस लीटर का। दस लीटर में आप एक लीटर डालो रूह अफ़ज़ा और नौ लीटर डालो पानी, इस चीज़ को पियो, आपको सेम टेस्ट आएगा। अगर मैं आपको कहूँ कि ये जो आपने अभी अभी दस लीटर का जो कंटेनर था, इसमें एक लीटर का जो रूह अफ़ज़ा डाला और नौ लीटर का पानी डाला, अगर आप इस कंटेनर में से भी एक गिलास निकाल के देखो रूह अफ़ज़ा, तो जो इस पूरे कंटेनर का टेस्ट था वही इस ग्लास के जो रूह अफ़ज़ा होगा उसका टेस्ट होगा। यानी कि दस लीटर में जो आपकी वन इज़ टू नाइन की कंपोजिशन थी वो एक लीटर के गिलास में भी वन इज़ टू नाइन की ही रही। अगर आपके टेस्ट में कोई फ़र्क आता तब हम कह सकते थे कि ये वन इज़ टू नाइन जो है वो चेंज हो चुका है। पर जो आपने सारा रूह अफ़ज़ा इस कंटेनर में मिलाया, अगर इस कंटेनर से आप ये एक गिलास निकाल रहे हो, इस ग्लास में जो पानी मौजूद होगा उसका भी वही टेस्ट होगा जो इस पूरे कंटेनर में पानी मौजूद है उसका होगा। यानी कि अगर आप दस लीटर में से एक लीटर निकालो या दो लीटर निकालो या पाँच छः सात जितना मर्जी निकालो, जो कंपोजिशन है वन यूनिट रूह अफ़ज़ा और नाइन यूनिट वाटर की, वो थ्रू आउट सेम रहेगी। ठीक है, एक और एग्जांपल ले लीजिए। अगर आप एक पैकेट मैगी बनाते हो, मैगी खाते हैं ना सब, अगर आप एक पैकेट मैगी बनाते हो उसका टेस्ट भी वही होगा अगर आप दो पैकेट मैगी बनाओगे उसके बराबर। ठीक है, अब सपोज कर लीजिए आपने तीन पैकेट मैगी बनाई है, उसमें से आपने क्या की, एक पैकेट मैगी जो उस जो जितनी भी मैगी थी तीन प्लेट्स, उसमें से आपने एक प्लेट रख ली अपने लिए, दो प्लेट आपने दे दी अपनी सिस्टर या ब्रदर किसी को भी। अब जो इस प्लेट का टेस्ट होगा वही इस प्लेट का भी टेस्ट होगा, और अगर आप इन दोनों चीज़ों को अलग ना भी करते, ये तीन के तीन पैकेट खुद ही खा जाते, तो इस प्लेट, इन तीन प्लेट्स का टेस्ट भी वही होगा जो इस एक प्लेट और इस दो प्लेट्स का था। यानी कि तीन पैकेट की जो मैगी बनाई उसमें जो मसाला की कंपोजिशन थी, फिर एक पानी डालते हैं उसमें और मैगी की क्वांटिटी होती है, वो तीन पैकेट के लिए भी सेम थी। अगर आप इसमें से एक पैकेट निकाल देते तो उस पैकेट के लिए भी इन तीनों की रेशो, कंपोजिशन की रेशो सेम आनी थी, और जो दो पैकेट बचे हुए थे उनके लिए भी कंपोजिशन की जो रेशो थी वो सेम आनी थी। तो ये चीज़ याद रखना कि अगर आपके पास क्वेश्चन में दिया कि 100 मिलीलीटर है, उसमें वन इज़ टू नाइन की रेशो में कोई चीज़ दी हुई है, उसमें से अगर आप 10 मिलीलीटर निकाल देते हो तो ये 10 मिलीलीटर भी वन इज़ टू नाइन की ही रेशो में निकलेगा, और जो बचा हुआ 90 मिलीलीटर होगा वो भी वन इज़ टू नाइन की ही रेशो में होगा। अब इसके बेस पर हम करेंगे क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि 40 लीटर ऑफ मिक्सचर है, उसमें मिल्क और वाटर है, जिसमें 10% वाटर है, यानी हम 40 लीटर की बात करें, इसमें से 4 लीटर जो है वो वाटर है, ठीक है। मिल्क और वाटर का मिक्सचर था, यानी 36 लीटर जो है वो मिल्क होगा। इतनी चीज समझ आई। The water to be added to make water content 20% in the new mixture. हमें क्या चीज़ ऐड करनी है ऐसे? अब देखिए मिक्सचर एंड एलिगेशन में आपको जो चीज़ हमेशा याद रखनी है, दो चीज़ें आपको याद रखनी है। एक, एडिशन किस में हो रही है, दूसरी कांस्टेंट कौन सी चीज़ आ रही है, या फिर जिसको हम अनचेंज्ड कहें कि अनचेंज्ड कौन सी चीज़ रह रही है। फॉर एग्जांपल इस केस में पानी में एडिशन हो रही है तो अनचेंज्ड क्या रहेगा, अनचेंज्ड रहेगा मिल्क। तो इनका कहाँ पे यूज़ होगा वो मैं आपको अभी क्वेश्चन के थ्रू दिखा देता हूँ। अब उन्होंने कहा है कि जो नया जो मिक्सचर होगा उसमें वाटर का कंटेंट कितना होना चाहिए, ट्वेंटी परसेंट। वाटर का कंटेंट होना चाहिए ट्वेंटी परसेंट, यानी कि वन बाई फाइव की वैल्यू बात चल रही है। ट्वेंटी परसेंट क्या होता है, वन बाई फाइव। अगर फाइव है हमारा टोटल मिक्सचर तो उसमें वाटर का कंटेंट होना चाहिए वन यूनिट का। इतनी चीज़ समझ आई। अब हमारे पास एक न्यू रेशियो है वन इज टू फोर की। फोर क्या है इसमें, मिल्क, वन क्या है इसमें, वाटर। ये है न्यू वाली। अगर हम पुरानी की बात करें तो पुरानी क्या आ जाएगी हमारी वन इज टू नाइन, क्योंकि फोर और थर्टी सिक्स को जब आप काटोगे वन इज टू नाइन की रेशियो बनेगी। अब उन्होंने क्या चीज़ की है, हमारे पास एक ओल्ड रेशियो आ गई है, एक न्यू रेशियो आ गई है। अब हमें सिर्फ उस चीज़ पर फोकस करना है जो चीज़ चेंज हो रही है या फिर जो चीज़ सेम रह रही है। पहले एक बार मैं फिर इसको ठीक से लिख देता हूँ। ओल्ड रेशियो आई हमारी वन इज टू नाइन की, न्यू रेशियो आई हमारी वन इज टू फोर की। ये है वाटर, ये है मिल्क। अब उन्होंने क्या है, the water to be added To make water content twenty percent, यानी कि एडिशन किसकी हो रही है? एडिशन हो रही है वाटर की। क्या चीज़ सेम रह रही है? सेम रह रहा है मिल्क। इतनी चीज़ समझ आ गई, सेम रह रहा है मिल्क। तो मिल्क को हम कैसे सेम कर सकते हैं? इसको हम फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको हम नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब आ गया नौ, चार आ गया वाटर और नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स आ गया आपके पास मिल्क, और नौ आ गया वाटर, थर्टी सिक्स आ गया मिल्क। मिल्क हो गया आपका सेम। अब आपने देखा कि एडिशन किसकी हो रही है? वाटर की हो रही है। कितने यूनिट की? फाइव यूनिट्स की। फाइव यूनिट्स की वाटर की एडिशन हो रही है। इन्होंने यही चीज़ पूछी है कि वाटर कितना ऐड होना चाहिए, यही चीज़ पूछी है। देखिए फाइव यूनिट्स का हमारा वाटर ऐड हो रहा है। अब हमें कंपेयर करने के लिए एक एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए। एग्जैक्ट वैल्यू हमें क्वेश्चन में दी हुई है फोर्टी लीटर ऑफ मिक्सचर, जो कि इनिशियल स्टेज पे था, यानी कि थर्टी सिक्स प्लस फोर की वैल्यू हमें दी हुई है फोर्टी, ये है ना ओल्ड मिक्सचर यही है, तो इसी को हमने थर्टी सिक्स प्लस फोर की वैल्यू लिख लिया फोर्टी। वन की वैल्यू आ गई वन यूनिट ही, क्योंकि थर्टी सिक्स प्लस फोर फोर्टी होता है, तो वन की वैल्यू आ गई वन यूनिट। हमें फाइव यूनिट की वैल्यू निकालनी है, तो फाइव यूनिट की वैल्यू क्या होगी? फाइव लीटर आ गया हमारा answer. Next question, sugar solution of three litre contain sixty percent sugar. Three litre में सिक्सटी परसेंट शुगर होगी। अगर हम थ्री लीटर का सिक्सटी परसेंट लाएंगे तो वो पॉइंट्स में चला जाएगा। हम क्या करते हैं, हम थ्री को थर्टी मान लेते हैं, एंड में जो भी सोल्यूशन होगा उससे एक ये वाला जीरो हम कम कर लेंगे, ठीक है। थर्टी मान लिया हमने, इसमें है सिक्सटी परसेंट शुगर है। सिक्सटी परसेंट शुगर यानी कि अठारह यूनिट शुगर होगी, बारह यूनिट क्या होगा इसमें water. One litre of water is added to this solution, एक लीटर पानी ऐड हुआ है। The percentage of sugar in the new solution is, हमें न्यू सॉल्यूशन में बतानी है कि परसेंटेज क्या हो, होगी। अगर हम यहाँ पर एक लीटर पानी ऐड कर रहे हैं, हमने तीन लीटर में एक लीटर पानी ऐड किया है, हमने तीन को तीस मान लिया तो एक को दस मान सकते हैं, ठीक है। दस लीटर क्या ऐड हो रहा है? दस लीटर ऐड हो रहा है वाटर। वाटर कहाँ है? वाटर है ये चीज, तो हम इसमें दस लीटर ऐड कर देते हैं, सिंपल। हमारे जो वाटर हो गया वो हो गया बाईस और हमारा जो शुगर का था वो हो गया अठारह। अब इन्होंने क्या चीज पूछी है क्वेश्चन में, percentage of sugar in new solution. Sugar तो यही रहा, अट्ठारह आ गया new sugar as it is ही रहा। टोटल कितना हो गया, अठारह प्लस बाईस अब हो गया चालीस इंटू सौ, फोर्टी फाइव परसेंट हमारा आ गया आंसर। समझ आया? नेक्स्ट क्वेश्चन है, a barrel contains mixture of wine and water in ratio three is to one.
तो लिख दिया हमने three is to one. How much fraction of mixture must be drawn off and substitute with water. अभी तक हम क्या कर रहे थे, सिर्फ पानी ऐड कर रहे थे, कुछ निकाल नहीं रहे थे। अभी इन्होंने कहा कि कुछ निकालना है और उसके बाद पानी ऐड करना है, ठीक है। जो भी निकलेगा वो थ्री इज टू वन की रेशियो में निकलेगा, ये चीज़ मैं आपको पहले ही एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अच्छा, अब आगे लिखा हुआ है so that the ratio of wine and water in the resultant mixture is one is to one. New ratio आ गई हमारे पास वन इज टू वन। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम उसी तरीके से करेंगे, बेशक निकाल रहे हैं डाल रहे हैं, पर हम करेंगे उसी तरीके से। देखिए कैसे, how much fraction of mixture must be drawn off, कुछ मिक्सचर निकल रहा है और सब्सटीट्यूट बाय वाटर, यानी कि वाटर की एडिशन हो रही है, वाइन जो थी वो उतनी ही रहेगी, वाटर की एडिशन हो रही है। तो हम क्या करेंगे, इस वन इज टू वन को थ्री इज टू थ्री बना देंगे, थ्री इज टू थ्री बना दिया, वाइन उतनी ही रही, ठीक है, वाटर की एडिशन हुई, कितने की हुई वाटर की एडिशन, टू यूनिट्स की। अब हम पुरानी वाली रेशियो पे काम नहीं करेंगे क्योंकि वाटर की एडिशन हुई है तो हमारे पास कुछ नया मिक्सचर आएगा। पहले सपोज कर लीजिए three plus one four unit हमारा मिक्सचर था, अब वो three plus three six unit हो चुका है। सिक्स यूनिट कैसे हुआ है, जब वाटर की एडिशन हुई है, तो वाटर की एडिशन हुई है सिक्स पे। उन्होंने पूछा है कि फ्रैक्शन क्या होगी, फ्रैक्शन आ गई हमारे पास वन बाय थ्री, तो बी ऑप्शन आ गया हमारे पास आंसर। सिंपल था, क्या था, थ्री इज टू वन हमारे पास ओल्ड रेशियो थी, थ्री इज टू थ्री हमने न्यू कर ली, कितने की एडिशन हो रही है, टू की। बेसिकली ये three is to three one is to one था, तो हमने देखिए घटा तो हम सकते नहीं है, इस थ्री इज टू वन जो फोर यूनिट है अगर हम इसको वन इज टू वन कर दें ये तो टू यूनिट बन गया, तो हम घटा सकते नहीं है। हम घटाने के बजाय हमने क्या किया, हमने बढ़ा लिया अपना सोल्यूशन। तो इस वन इज टू वन को हमने क्या किया, थ्री इज टू थ्री में कन्वर्ट कर दिया, एक ही चीज़ हो गई। नेक्स्ट हमने देखा कि न्यू सोल्यूशन जो था हमारे पास बन गया सिक्स यूनिट का। सिक्स यूनिट का कैसे बना, जब इस टू यूनिट की एडिशन हुई तो टू डिवाइडेड बाय सिक्स आ गया one by three. In 80 litre mixture of milk and water the ratio of amount of milk to that of water is इतना। हमारे पास मिल्क है, हमारे पास वाटर है, seven is to three. In order to make this ratio two is to one, how many litres of water should be added. क्या ऐड हो रहा है, वाटर ऐड हो रहा है, क्या सेम रह रहा है, मिल्क सेम रह रहा है, और फाइनल रेशियो क्या आ रही है, टू इज टू वन. पहला काम हम यही करेंगे, हम हमारे मिल्क को कर देंगे सेम। वो कैसे होगा, जब हम ऊपर टू से मल्टीप्लिकेशन करेंगे, नीचे सेवन से मल्टीप्लिकेशन करेंगे, तो हमारे पास न्यू रेशियो क्या आ गई, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और थ्री टू ज़ा सिक्स और सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन वन ज़ा सेवन। अब आप देख रहे हो आपका मिल्क जो है वो सेम हो चुका है, मिल्क आपका सेम हो चुका है। अब किसकी एडिशन हो रही है, वाटर की एडिशन हो रही है, कितने की, वन यूनिट की। वन यूनिट की वैल्यू निकालने के लिए हमें कहीं ना कहीं एक एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए, ठीक है। और एक और चीज़ नोटिस, मतलब अपने ध्यान में रखना कि एक बार आपने न्यू रेशियोज निकाल ली तो आप पुरानी रेशियोज को भूल जाओ।
अब इस पुरानी रेशियो का हमारे क्वेश्चन में कोई काम नहीं है, हमें काम करना है सिर्फ न्यू रेशियो पे। हमें निकालनी है वन यूनिट की वैल्यू, उसके लिए हमें चाहिए एक एग्जैक्ट वैल्यू। एग्जैक्ट वैल्यू हमें दी हुई है क्वेश्चन में यहाँ 80 लीटर्स। 80 लीटर्स क्या था? इनिशियल मिक्सचर, जब तक ये वन यूनिट का पानी जो है वो ऐड नहीं हुआ था, उससे पहले का मिक्सचर जो था वो था 80 यूनिट्स। तो अगर हम ओल्ड मिक्सचर की बात करें रेशियो में, वो हमारे पास आ रही है फोर्टीन इज टू सिक्स, यानी 20 की वैल्यू आ गई हमारे पास 80, 1 की वैल्यू आ गई 4, तो 4 आ गया हमारे पास फाइनल आंसर। सो हमारे पास क्वेश्चन आ गया, there are 27 litre of pure milk. पहले मिल्क कितना था? 27 लीटर था, वन थर्ड उसमें से रिप्लेस हो गया। वन थर्ड का मतलब है ये था टोटल मिक्सचर, ये हो रही है रिप्लेसमेंट, ठीक है, वन यूनिट की हो रही है रिप्लेसमेंट, इस चीज को ध्यान रखना। वन यूनिट की रिप्लेसमेंट होगी तो मिल्क कितना बचा? टू यूनिट का बचा मिल्क, क्योंकि वन यूनिट तो रिप्लेस हो गया पानी से, तो मिल्क हमारे पास बचा टू यूनिट। हमने क्या किया, इधर लिखा टोटल, इधर लिखा मिल्क। पहले था टोटल थ्री, वन यूनिट आ गया उसमें वाटर, तो मिल्क कितना बचा? टू यूनिट का। ये वाला मेथड आपने सिर्फ रिप्लेसमेंट वाले, जहां दो या दो से ज्यादा रिप्लेसमेंट हो रही हो, उस जगह अप्लाई करना है। नेक्स्ट, फिर से वन थर्ड की रिप्लेसमेंट हुई, वन थर्ड की रिप्लेसमेंट यानी टोटल था तीन, एक यूनिट हो गया रिप्लेस, मिल्क कितना बचा? दो यूनिट का। बस दो ही बार रिप्लेसमेंट हो रही है, इसको हम कर देंगे थ्री थ्री ज़ा नाइन, इसको हम कर देंगे टू टू ज़ा फोर। अगर आपने ध्यान दिया हो तो कंपाउंड इंटरेस्ट हम यही चीज़ मेथड से करते थे, वही चीज़ आ गई है मिल्क पे, ठीक है, वही मेथड हमने लगाया है। जो कंपाउंड इंटरेस्ट रेशियो में होता था हम उसको इस मेथड पे, ये होता था प्रिंसिपल, ये होता था हमारा अमाउंट, तो हम उसको उसी मेथड से करते थे। इधर आ गया ये हमारा टोटल, रिप्लेसमेंट हो रही है तो मिल्क कितना बचा, ये आ गया इस तरफ। अब देखिए टोटल है हमारा नाइन यूनिट्स का, जिसमें से फोर यूनिट हमारा रिप्लेस हो हो के बचा मिल्क, फोर यूनिट हमारे पास बचा मिल्क। नाइन में से अगर फोर यूनिट मिल्क है तो वाटर कितना होगा, फाइव यूनिट। आंसर सिंपल। इसी के साथ हमारा मिक्सचर एंड एलिगेशन का पार्ट टू, जिसमें मैंने मिक्स, मिक्सचर का बेसिक कंसेप्ट और उसके बेसिस पर चार क्वेश्चन करवाए, ये भी होता है ख़त्म। कल मैं आपके लिए जो सेशन लेके आऊँगा उसमें एलिगेशंस के भी मिक्स होंगे और मिक्सचर्स के भी मिक्स होंगे। तो मिक्सचर एंड एलिगेशन कल हम फाइनली हमारे पार्ट थर्ड में कर देंगे ख़त्म। फिलहाल के लिए आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे Quant Study चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही इन वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.